आलू का परांथा आपने बहुत बार बनाया होगा लेकिन अपकी बार मेरे तरीके से बना के देखेगा ना ही बेलते वक्त आपका परांथा फटेगा और ना ही स्टफिंग बाहर निकलेगी और आलू की स्टफिंग मिलेगी आपको परांथे के हर इसे में ताकि आप उसे इं तो सबसे पहले फिलिंग तयार कर लेते हैं, उसके लिए पैन में मैंने डाला है आदा चम्मत देशी की घी करम हो चुका है, उसके बाद मैं डाल दूंगी आदा चम्मत जीरा और कुछ दाने राई के दोनों को अच्छे से तड़कने देते हैं और उसके बाद डाल देंगे एक हरी मिर्च को बारिक बारिक चौट करके थोड़ा सा चला लेते हैं और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हल्दी और साथ ही में थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल देते हैं और एक बार चला लेते हैं अब इसके बाद मैं डाल दूंगी थोड़ी सी लाल मि अब सूखी लाल मिचपीस में डाल सकते हैं अब इसमें एड़ कर देंगे उबले आलू यहां मैंने तीन मीडियम साइज के आलू को ग्रेट करके ले लिया है अब एक मिनट तक आलू को अच्छे से चला लेंगे ताकि मसाला उसके अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए अब नमक नहीं डाला था तो टेस्के साब से इसमें नमक डाल देते हैं और साथ में जाएगा थोड़ा सा अमचूर पाउडर अब एक चम्मच इसमें पानी डाल लेते हैं ऐसा करने से स्ट्फिंग के अंदर जो भी मसाले हमने डाले है आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएंगे तो अब इसके अंदर हम डालेते हैं धनिया पत्ती और इसे भी एक बार अच्छे से चला लेंगे बस एक मिनट तक मसाले को और भून लेते हैं और इसे गैस का फ्लेम ओफ करके ठंडा होने देंगे अगर आप चाहें तो इसे स्ट्रफिंग में तड़के के बाद एक प्यास भी भून करके डाला जा सकता है तो स्ट्रफिंग पूरी तरह से ठंडे हो चुकी है अब इसे स्ट्रफिंग के हम बोल्स बना लेंगे तो इस तरह से बोल बनाके स्टफिंग करने से बहुती अच्छी तरीके से फिलिंग होती है और स्टफिंग बाहर भी नहीं आती है तो इसी तरह से बाकिये सभी स्टफिंग भी बोल्स बना करके तयार कर लेंगे तो अभी आटा ले लेते हैं और आटे में जितने साइस काप को परांठा बनाना है उतनी लोई हम ले लेते हैं तो सबसे पहले लोई को सूखे आटे से अच्छे से कोड कर लीजिए और अब इस लोई की हमें बनानी होगी कटोरी वाली शेप और जब पूरी तरह से ये कटोरी बन जाएगी उसके अंदर हम अपनी स्टरफिंग बोल वाली रख देते हैं अब जो बोल वाली स्टरफिंग हमने रख की है इसे अंदर की तरफ प्रेस करते हैं बाहर की लोई को खीशते रहेंगे एक आज से जो स्टफिंग है उसे प्रेस करते रहेंगे पाहर से लोई को खीशते खीशते ऊपर से इस तरह से कवर कर लेंगे इससे स्टफिंग बीच ओ बीच पहुती अच्छे से सेत हो जाती है और साथ में जो एक्स्ट्रा आता है जिसकी ज़रूत नहीं है वो भी बाहर आ जाता है और इस तरह से फिलिंग करने पर आज़ा बहुत ही कम इस्तमाल होता है और परांथा खाने में वही टेस्टी लगता है जिसमें आज़े का टेस्ट कम और जो स्टफिंग हमने की है उसका टेस्ट जादा आए तो बेलते वक्त स्टफिंग बाहर ना आए उसके लिए क्या करना चाहिए वो भी देख लेते हैं तो स्टफिंग करने के बाद जितना हो सके परांठे को पहले हातों से ही हलका हलका प्रेस करते वे बढ़ा कर लेंगे और उसके बाद बेलन से इसे बेलेंगे लेकिन थोड़ा सा हलके हातों से आलू के सासत बहुत तरह के भर्मा परांठों की वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड कर चुकी हूँ आप चाहें तो वहाँ जा करके देख सकते हैं तो हलके हातों से बेलते वे हमने परांठे को तयार कर लिया है और यहां दूसी तरफ हमारा तवा भी गरम हो चुका है तो तवे पर शुरू में कोई भी घी नहीं लगाना है सिंपल गरम तवे पर परांठे को छोड़ देंगे अब कुछ देर बाद साइट चेंज कर देते हैं और जब दोनों तरफ से हलके हलके से ब्राउन डोर्ट बन जाएंगे उसके बाद हम इस पर घी बडर ओयल कुछ भी जो भी आप खाते हैं वो लगा लेंगे और जब दोनों तरफ से सिकने के बाद बिना घी लगाए ही परांठा हलका हलका सा फूलना शुरू हो जाए तो समझ लीजेगा स्टफिंग बहुती बड़िया तरीके से फिल किये हमने परांठा अच्छा बेला है और परांठा बहुती जादा क्रिस्पी बनने वाला है तो आप देख सकते हैं कि परांठा दोनों तरफ से बहुती अच्छे से फूलने लगा है तो इसके चारों तरफ हमने गी लगा दिया है जरा सी भी स्टफिंग कहीं से नहीं निकली है आप देख सकते हैं तो सिंपल तरीके से आलू के परांथे आप बहुत बार बना चुके होंगे लिकिन अब की बार जैसे मैंने स्टफिंग बताई है बिल्कुल वैसी ही स्टफिंग बना करके और सभी उन टिप्स के साथ परांथे को बना करके देखेगा यकीन मानिये स्टफिंग बहुत जादा अलगाएगा और इस तरह से आलू का परांथा आप किसी के लिए भी बना दीजेगा यकीनन आपकी तारीफ करेंगे क्योंकि ये बनता ही इतना जादा टेस्टी है तो आएए इसे सर्फ कर लेते हैं मेरे घर में जब भी गयस्ट आते हैं तो बाहर के खाने की जगा हमेशा डिमान होती है ये वाले आलू के परांथे की तो परांथे ना सिर्फ बाहर से देखने में अच्छा लग रहा है बलकि मैं आपको अंदर से भी दिखाती हूँ कि स्टरफिंग किस तरह से परांथे के हर इसे में अच्छे से डिस्ट्रिब्यूट हुए है तो रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शियर कमेंट और चैनल को सबस्क्राइब करना बिलकुल ना भूले